हेलो नमस्कार मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आप सभी का मैं स्वागत करता हूं अपने YouTube channel BSc pro classes में। दोस्तों आप सभी को पता है कि आपको पहला काम क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, फिर शेयर करना है और शेयर अपने कॉलेज के ग्रुप में कर दीजिए। जितने भी आपने व्हाट्सएप ग्रुप बना रखे हैं, फेसबुक पे शेयर कर दीजिए बिना कहें क्लास को स्टार्ट करने से, क्योंकि इस टाइम पे बच्चे कनेक्ट होते हैं धीरे धीरे धीरे, तो अब सभी बच्चे कनेक्ट हो जाएंगे। और सभी को good morning, good morning, good morning, ठीक है। और सभी बच्चे कनेक्ट हो जाइए फटाफट। यार आपके पास आठ बजे मैसेज चल जाता है तो फटाफट कनेक्ट हो जाया करो, ठीक है। टाइम मत लगाया करो क्योंकि क्लास स्टार्ट हो जाती है, फिर उसके बाद में फिर उसके बाद में मज़ा नहीं आता। एक बार फिर थोड़ा सा भी रह जाता है तो फिर ऐसा लगता है अरे यार छूट गया। इसलिए आठ बजे से पहले ही, पाँच मिनट पहले तैयार हो जाया करो, वहाँ भी क्लास लेनी है मतलब लेनी है। और मैं आपको बता दूँ कि पिछला अपन लेक्चर की अपन बात करें तो उसमें अपन ने क्या बात करी थी कि जो Riemann integration है उनके जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे उसके बारे में करा था। लेकिन आज भी अपन एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन करेंगे, उसके बाद में एक थ्योरम करेंगे। लेकिन मैं आपको बता दूं कि कल की बात करते हैं। कल मैंने आपको एक शाम को एक वीडियो लेक्चर अपलोड करी थी। उस वीडियो लेक्चर में आपको मैंने एग्ज़ाम के रिगार्डिंग कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताई थी। तो अधिकांश मुझे पता था कि जो थंबनेल मैंने लगाया था इसलिए लगाया था कि अधिकांश बच्चे क्या है कि अभी ये उम्मीद लगा के बैठे हैं कि हम प्रमोट होंगे होंगे, तो इसलिए उस वीडियो पे ज़्यादा रेस्पॉन्स आया था। तो मैंने देखा भैया कि कुछ नहीं है, टाइम बर्बाद मत करो, स्टार्ट कर दो स्टडी को। और आज भी मैं आपसे यही बोल रहा हूँ अभी भी, लेकिन बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं अभी फिफ्टी परसेंट या सिक्सटी परसेंट बच्चों को नहीं आया अभी समझ में। उनको समझ में तभी आएगा जब पंद्रह तारीख को ये बोला जाएगा कि आपके एग्ज़ाम जुलाई के फर्स्ट वीक से स्टार्ट कर दी जाएंगे, तब जाके उनको समझ में आएगा। अब जो समझ गए वो समझ जाएंगे, कोई बात नहीं, पंद्रह दिन बर्बाद नहीं करेंगे। और जिनको पंद्रह दिन बर्बाद करने हैं तो वो फिर बाद में कर देंगे स्टार्ट। तो चलिए अब आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। अधिकांश बच्चे अब कनेक्ट हो गए होंगे जिन्होंने क्लास लेनी होगी, ठीक है। तो वही अपना तो फिक्स है कि मोटिवेशन कोड तो अपन पढ़ेंगे साथ के साथ और आपको थोड़ा सा मोटिवेट करेंगे और एक नए जोश के साथ में आज की क्लास को स्टार्ट करेंगे। तो आज का मोटिवेशन कोड क्या कहता है कि ये ज़िंदगी हसीन है, ये ज़िंदगी हसीन है, इसे प्यार करो, अभी है रात तो सुबह का इंतज़ार करो, वो पल भी आएगा जिसकी ख्वाहिश है आपको, कि वो पल भी आएगा जिसकी ख्वाहिश है आपको, रब पर रखो भरोसा, वक्त पर एतबार करो। तो इसी मोटिवेशन कोड के साथ में आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो सभी बच्चे एक साथ बोलेंगे कि पिछली क्लास में हमने पढ़ा कि Riemann integration, ऊपरी और निम्न Riemann integration के बारे में पढ़ा। उसके बाद हमने पढ़ा कि Riemann integration क्या होता है कि दोनों अगर बराबर होंगे किसी भी क्वेश्चन के अंतर्गत तो वो हमारा जो फंक्शन है, जो जो कोई सा फंक्शन अपन कहलाता है तो वो फंक्शन क्या होगा, आर समाकलनीय होगा जो भी इंटरवल दे रखा होगा उसके अंतर्गत, ठीक है। अब आज क्या करते हैं, अपन एक और क्वेश्चन कर लेते हैं छोटा सा, जिसके रिगार्डिंग अपन कल बात कर रहे थे। तो Riemann integration का एक अच्छा सवाल और कर लेते हैं। और मैं आपको बता दूं कि टाइप नंबर फर्स्ट के सवाल चल रहे हैं, टाइप नंबर फर्स्ट के, जो कि मैंने आपको अभी करवा रहा हूँ। तो एक सवाल तो मैंने आपको करवा दिया और एक और अच्छा सवाल है वो मैं आपको करवा देता हूँ। उसके बाद में फिर अपन आज की क्लास में एक थ्योरम करेंगे, ठीक है। तो बढ़िया एकदम पेशेंस के साथ हम बने रहिए, क्योंकि आज की क्लास में एक थ्योरम करेंगे, इंपॉर्टेंट थ्योरम है, आपके एग्जाम में आ सकती है। तो चले तो स्टार्ट करते हैं। मैं आपके सामने यहाँ पे क्वेश्चन लिख देता हूँ, फिर उसके बाद में उसको समझेंगे और उसकी खाल निकाल लेंगे एकदम शानदार तरीके से। तो ये ये आपके सामने मैंने क्वेश्चन रख दिया है। क्वेश्चन क्या है, पहले क्वेश्चन को पढ़ो ध्यान से। क्वेश्चन है हमारे पास में, यदि f अंतराल, f मतलब कोई फंक्शन है, अंतराल जीरो कोमा ए में परिभाषित, ठीक है, जहाँ पे फंक्शन का जो मान है वो कितना दे रखा है, एक्स स्क्वायर हो, तो सिद्ध करो कि जो f है वो बिलोंग करता है आर आर जीरो। इसका मतलब क्या आता है, कल मैंने आपको बताया था खूब अच्छे तरीके से कि जो फंक्शन है वो आर समाकलनीय होगा अंतराल zero to zero comma a में, ये इसका मतलब होता है। तथा zero to a f x dot d x बराबर ए क्यूब अपॉन में थ्री, यानी कि मतलब ये है कि अपन को जो क्या करना है, मतलब अपन ऊपरी आर समाकलन और निम्न आर समाकलन निकालेंगे, दोनों को बराबर करेंगे, तो जो कॉमन इंटीग्रेशन आएगा वो भी कितना आएगा, ए क्यूब अपॉन थ्री, यानी कि ये अपन को निकालना है, ठीक है। जहाँ पे अपन को दे रखा है कि जो ए का मान है वो ग्रेटर देन जीरो है और एक्स है वो बिलोंग करता है जीरो टू ए अंतराल में, और जहाँ पे ए है ना, ए वो है हमारे पास जीरो से तो बड़ा है, एक से छोटा है, यानी कि ए का मान एक बटा दो, तीन बटा दो, मतलब कुछ भी हो सकता है, ठीक है। लेकिन क्या नहीं हो सकता, हाँ एक से बड़ा नहीं हो सकता और जीरो से छोटा नहीं हो सकता, ये अपन को कंडीशन दे रखी है, ठीक है। और कई बच्चों के वॉइस की प्रॉब्लम आ रही है, वॉइस कम आ रही है। देखो यार वॉइस तो वही है आपकी, अगर साइकोलॉजी हो तो वॉइस तो हमारे पास में वही है, पहले जो थी वही वॉइस आ रही है अभी प्रेजेंट में। तो अगर कम आ रही है तो एयरफोन लगा लीजिए, एयरफोन, और इससे ज़्यादा तो होगी नहीं अब, ठीक है। तो चलिए अब इसको सोल्व कर लेते हैं, इस क्वेश्चन को क्या है इसमें देखते हैं आंसर। तो वही बात, तो वही बात अपन को क्या है कि अपन स्टेप बाय स्टेप मैंने आपको बता रखा है। तो सबसे पहले क्या करना है, तो कल के क्वेश्चन की जो स्टेप है उसको याद करने की कोशिश करो, क्योंकि कल के क्वेश्चन में मैंने आपको स्टेप बताए थे कि इन चार स्टेप को फॉलो करके आप इस प्रकार के क्वेश्चन को ईजिली सोल्व कर सकते हो, बिल्कुल आराम से।
तो स्टेप नंबर फर्स्ट में आपको बस ऐसे बताता हूँ थ्योरेटिकली कि स्टेप नंबर फर्स्ट में क्या करेंगे, सबसे पहले जो फंक्शन दिया हुआ होगा उसका जो अंतराल है उसको अपन को एन भागों में क्या करना है, डिवाइड करना है, मतलब तोड़ना है। उसके बाद में अपन को जो आरवी अंतराल मतलब आरवा जो फंक्शन है, आरवा अंतराल है उसके लिए काम करना है। उसमें फिर अपन को small M R, capital M R, delta R इनका मान निकालना है। उसके बाद में फिर अपन को क्या करना है, अपन को डार्बू योग निकालना है, निम्न डार्बू योग और ऊपरी डार्बू योग निकालना है। क्यों निकालना है, क्योंकि जब वहाँ पे अपन आ, निम्न आर समाकलन और ऊपरी आर समाकलन निकालेंगे तो वहाँ पे फिर अपन को अपर और निम्न डार्बू योग की आवश्यकता पड़ेगी, क्योंकि लिमिट लगाते ही वो क्या बन जाएगा, इंटीग्रेशन बन जाएगा। ठीक है, तो ये चारों स्टेप पता है आपको, बस इसके अलावा और क्या करना है आपको, तो करिए स्टार्ट कर देते हैं फटाफट। तो यहाँ पे सबसे पहले लिखते हैं दिया गया फलन, जो हमें क्या दिया हुआ है फटाफट लिखेंगे, दिया गया फलन। तो दिया गया फलन क्या है हमारे पास में, जो f x is equal to है हमारे पास में एक्स स्क्वायर, ठीक है, और एक्स बिलोंग्स टू करता है हमारे पास में जीरो टू ए अंतराल में, जहाँ पे मैं आपको बता दूं कि जो जीरो मतलब एक का जो मान है जीरो से बड़ा है, एक से छोटा है। ठीक है, तो हम क्या करते हैं, देखो सबसे पहले सर्वप्रथम स्टेप नंबर फर्स्ट, आप इसको नाम दे सकते हो अपने अकॉर्डिंग, एग्जाम में हालांकि कर सकते हो लेकिन मेरे हिसाब से तो नॉर्मल ऐसे लिख देना। तो स्टेप नंबर फर्स्ट में क्या करते हैं, स्टेप नंबर फर्स्ट में अपन करते हैं कि जो अंतराल दे रखा है अपन को, अंतराल को एन भागों में बांटने पर, आप लिख देना पूरा एकदम, दिए गए अंतराल को एन भागों में डिवाइड करने पर, ठीक है, ब्रैकेट में लिख दो अंतराल कौन सा है हमारे पास में, zero comma a, close interval, संवृत अंतराल। अब ये कल मैंने आपको एक फॉर्मूला नहीं बताया था, एक छोटा सा फॉर्मूला होता है इसका अंतराल को टुकड़ों में तोड़ने के लिए। जैसे नॉर्मली ये फॉर्मूला होता है जैसे h is equal to b minus का ए अपॉन में एन। ये क्या है कि एन पार्ट्स में डिवाइड करने के लिए एक फॉर्मूला होता है, जो कि मैंने आपको कल नहीं बताया था, तो आज बता देते इसमें क्या फ़र्क पड़ता है। ठीक है, तो इस प्रकार क्या करेंगे अपन, इसको टुकड़ों में तोड़ेंगे अंतराल को। तो देखते हैं कैसे। अब जैसे ये इंटरवल हमारे पास में I is equal to हमारे पास में क्या है, क्लोज इंटरवल जीरो कोमा ए। ठीक है, अब यहाँ पे आप देखो ध्यान से एक बार, ये क्या है हमारे पास में, पहला है वो तो हमारे पास में जीरो रहेगा, यानी कि फर्स्ट है। आप देख सकते हो इसमें दिमाग लगाओ कि ये क्लोज इंटरवल दे रखा है अपन को, क्या दे रखा है, संवृत अंतराल। तो फर्स्ट टर्म होगा वो तो इसका जीरो होगा, और जो लास्ट का टर्म्स होगा वो भी हमारे पास में क्या होगा, ए होगा। तो अपन को बीच के जो पार्ट्स है ना उनका अपन को पार्टीशन करना है, डिवाइड करना है, बाकी उसके अलावा कुछ भी नहीं करना। आ गई बात समझ में आ रही है? थोड़ी बहुत आ रही है तो कमेंट करो भैया आ रही है समझ में, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, अब ये फर्स्ट टर्म लिख दो, इसका फर्स्ट टर्म क्या है हमारे पास, जीरो है। अब सेकंड टर्म कैसे लिखोगे, सेकंड टर्म लिखने के लिए आपको एक फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा, बी माइनस का ए। तो बी का मान कितना है, ए, और ए का मान जीरो, तो बी अपॉन का एन आ जाएगा, सॉरी ए अपॉन का एन। ठीक है, मतलब हमारे पास में जो बी है ना वो कितना है, ए है, और यहाँ पे जो ए का मान है वो जीरो है, तो बी माइनस यानी कि ए अपॉन का एन अपने पास आ जाएगा, तो कोमा ए अपॉन का एन। अब आगे चलेंगे, इसी प्रकार आगे चलेंगे तो फिर आगे ले लो, फिर आप ए में ए जोड़ोगे तो टू एच अपॉन में एन, आगे जो आगे जाओगे थ्री एच अपॉन में एन, इस प्रकार आगे गाड़ी चलती रहेगी। और यहाँ पे आर माइनस का वन अपॉन में एन कोमा, फिर यहाँ पे वही, ठीक है, आर यहाँ पे मल्टीप्लाई में आएगा भैया ए, ठीक है, यहाँ पे ए मल्टीप्लाई में लिख लो आप, और यहाँ पे आर ए अपॉन में क्या आ जाएगा एन, उसके बाद में डॉट डॉट आगे चलेंगे अपन एन माइनस का वन मल्टीप्लाई में ए अपॉन का एन, और वहाँ पे फिर हमारे पास लास्ट में क्या आ जाएगा कोमा एन ए अपॉन में एन। तो देखो ये एन से एन कैंसिल, और लास्ट का जो टर्म आएगा हमारे पास में, आपको दिख रहा हो तो जो लास्ट का टर्म आएगा वो हमारे पास में ए ही आएगा। जो इस प्रकार अपन ने इसको टुकड़ों में तोड़ दिया। तो फर्स्ट टर्म है इसका वो जीरो है, देख लो आप। लास्ट टर्म आएगा वो हमारे पास में ए आएगा, क्योंकि भैया क्लोज इंटरवल संवर्त अंतराल रहेगा। इसका मतलब क्या हुआ कि जीरो भी इंक्लूड है और ए भी इंक्लूड है, तो जो फर्स्ट टर्म है वो जीरो है, लास्ट टर्म है ए आएगा। तो देख लो लास्ट टर्म ए आ गया, देखो एन से एन कैंसिल, ए बच गया हमारे पास में। कोई दिक्कत है इसमें? तो मेरे हिसाब से तो यहाँ तक कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब स्टेप नंबर फर्स्ट का काम कंप्लीट हो गया है, कंप्लीट। अब आ जाइए स्टेप नंबर सेकंड पे। इस प्रकार क्वेश्चन करोगे ना स्टेप से, तो आपको क्या है माइंड में सेट हो जाएगा कि हाँ भाई इस स्टेप के बाद में ये स्टेप अपन करने वाले हैं। स्टेप नंबर सेकंड में क्या करोगे कि आपको आर वे अंतराल के लिए काम करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आर वे अंतराल के लिए काम करना है, ये आप समझने के लिए लिख सकते हो, एग्जाम में ऐसा मत लिखना, ठीक है। आर वे अंतराल के लिए। अब आर वे अंतराल के लिए काम करेंगे तो भैया सबसे पहले तो I R जो टर्म है हमारे पास में, I R interval है, उसको लिख दो। तो इसको थोड़ा ऊपर कर लेते हैं, मुझे लगता नहीं आपको दिख रहा है, तो इसको ऊपर कर लेते हैं भैया। चलो ठीक है, सही है, कोई दिक्कत, और ऊपर कर लेते हैं थोड़ा सा, चलो इतना ही होगा, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ आपसे I R वा जो अंतराल है उसकी बात करते हैं। तो I R अंतराल क्या है हमारे पास, इज इक्वल टू देख लो आप, ये रहा। मैंने कहा आपसे कि भैया हम हमेशा जो काम करेंगे ना वो काम करेंगे केवल आई, मतलब रिमान में तो इसी के लिए काम करेंगे, आर वे अंतराल के लिए। तो आंख बंद करके लिख सकते हो आप यहाँ पे I R अंतराल है हमारे पास में क्या है, आर माइनस का वन मल्टीप्लाई में है ए अपॉन में एन है, यहाँ पे आप लगा सकते हो ब्रैकेट, ठीक है, कोमा यहाँ पे आर ए अपॉन में कितना है एन, ये हमारे पास में कहानी है इसकी, ठीक है। अब यहाँ पे अगर मैं आपसे पूछूं सबसे पहले कि आप डेल्टा आर कैसे निकालोगे, डेल्टा आर, आप कई बच्चों को तो डेल्टा आर पता नहीं क्या होता है, भैया ये होता है अंतराल की लंबाई, length of interval del R, जो कि मैंने आपको पहली क्लास में समझाया था, तो कई बच्चे भूल जाते हैं, कोई बात नहीं, रिवीजन करा करो भाई साथ ही साथ। तो डेल्टा आर क्या है हमारे पास में, डेल्टा आर है लेंथ ऑफ इंटरवल, इंटरवल की लंबाई। कैसे निकालते हैं भैया, तो ये निकालते हैं अपन जो अपने पास में जो दो टर्म्स है हमारे पास में, तो जो इधर बड़ा वाला टर्म्स है, बड़े वाले टर्म में से अपन छोटे वाले टर्म्स को माइनस कर देंगे तो हमारे पास में क्या आ जाएगा, लेंथ आ जाएगी। तो करो फटाफट, यानी कि आर ए अपॉन में एन माइनस का आर माइनस का वन अपॉन में एन मल्टीप्लाई में कितना है, ए है। तो इसका जो मान आएगा ना वो हमारे पास सोल्व करोगे तो आप ए अपॉन में एन हमारे पास में आ जाएगा। तो आपके पास एक टर्म आ गया, यानी कि आपके पास में डेल्टा आर आ गया है। क्या आ गया, डेल्टा आर आ गया आपके पास में। अब आपको चाहिए स्मॉल आर। स्मॉल आर कैसे निकालेंगे बताओ। स्मॉल आर होता है ना वो हमारे पास में होता है जो इसका फर्स्ट टर्म अपन कह सकते हैं, जो इसका फर्स्ट टर्म होगा वो हमारे पास में क्या होगा, स्मॉल आर होगा, और जो कैपिटल मतलब जो सेकंड टर्म होगा वो हमारे पास में उसका कैपिटल एम होगा। स्मॉल एम से तात्पर्य क्या है, सबसे छोटा टर्म, बिल्कुल जो मतलब वैल्यू दे वो बिल्कुल छोटी दे इस अंतराल के लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इस अंतराल के लिए तो भैया सबसे छोटी वैल्यू तो यही दे सकता है, और यहाँ पे सबसे बड़ी वैल्यू जो देगा वो ये देगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या है, बच्चे गलती करते हैं हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट तो नहीं कहेंगे क्योंकि एक परसेंट तो गलती नहीं करते, लेकिन सेकंड स्टेप में इस क्वेश्चन में दिक्कत कर देते हैं। कैसे, नाइन्टी नाइन परसेंट बच्चे पे गलती कर देते हैं। कैसे, तो ध्यान से देखना एक बार, आप वो गलती मत करना क्योंकि मैंने आपको बता दिया। भैया आपसे बोल दिया गया सामने सड़क पे गड्ढा है, अब आप उसमें जान पूछ के गिरो तो फिर आपकी गलती है, नहीं तो मैंने तो आपको पहले बता दिया है। तो क्या करना है, सुनो ध्यान से। अब ये हमारे पास टर्म्स हैं आर माइनस का ए और ए अपॉन में एन। तो कई बच्चे क्या करते हैं कि जो एम आर है ना उसको सीधा लिख देते हैं आर माइनस का वन ए और एन अपॉन में एन, लेकिन वो गलत है। अब आपको सर क्यों गलत है, हमने पहले क्वेश्चनों में ये से किया था। तो भैया पहले क्वेश्चनों में जो फंक्शन का जो मान था ना वो हमारे पास सिंपल एक्स था, तो वहाँ पे अपन ने क्या रख दिया, सिंपल रख दिया। लेकिन यहाँ पे जो फंक्शन का जो मान है वो हमारे पास में क्या है, एक्स स्क्वायर है। आप देख लो, ये जो मैं आपको दिखाता हूँ क्वेश्चन के अंतर्गत एफ एक्स फंक्शन का जो मान है वो कितना है, एक्स स्क्वायर है। तो फंक्शन का मान यदि एक्स स्क्वायर है तो भैया फिर यहाँ पे अपन को मतलब ये क्या है हमारे पास में एक तरीके देखा जाए तो एम आर है वो क्या होता है भाई, जो छोटा टर्म, ठीक है, यानी कि ये होता है एफ और आर माइनस का वन मल्टीप्लाई में ए अपॉन में एन है। लेकिन हमारे पास जो फंक्शन का मान है वो कितना है, एक्स स्क्वायर है, तो यानी कि इसका अपन को स्क्वायर करना पड़ेगा। बस ये यहाँ पे गलती करते हैं कई बार बच्चे, बाकी और तो कहीं दिक्कत होनी नहीं चाहिए इसमें। अपॉन में एन स्क्वायर, इसको थोड़ा सॉल्व करेंगे तो ये सॉल्व क्या करेंगे, यही आएगा अपना, ठीक है। तो ये हमारे पास में क्या आ गया, स्मॉल एम आर आ गया, ठीक है। अब बात करते हैं इसी प्रकार कैपिटल एम आर की। तो कैपिटल एम आर भी वही होगा, यहाँ पे आर ए अपॉन में, तो यानी कि वही फंक्शन हमारे पास में, और यहाँ पे आर ए अपॉन में एन, ठीक है। और इसका भी कर दो स्क्वायर, तो हमारे पास में वही R square A square upon में एन स्क्वायर। तो भैया मेरे हिसाब से आप सभी को पता चल गया है कि स्टेप नंबर सेकंड है वो कंप्लीट हो चुकी है। क्या चाहिए अपन को, यही तो चाहिए था, तीन मान मिल गए अपन को भाई, स्मॉल एम आर मिल गया, कैपिटल एम आर मिल गया, डेल्टा आर मिल गया। अब आप सभी ईमानदारी से बताएंगे अपनी जगह पर बैठे बैठे कि स्टेप नंबर थर्ड क्या है। सभी बोलेंगे बैठे अपनी जगह पर बैठे बैठे कि स्टेप नंबर थर्ड क्या है। अब बोलोगे कि सर स्टेप नंबर जो थर्ड है उसमें अपन क्या करेंगे, अब उसमें अपन को अब निम्न और ऊपरी डार्बैक सम अपन को निकालना है।
क्यों निकालना है? क्योंकि अपन को निकालना है आर समाकलन, और आर समाकलन के लिए ऊपरी और निम्न डार्बू योग जरूरी है, इम्पोर्टेंट है, ठीक है। और जो सेकंड स्टेप करी है वो अपन इसलिए करी है क्योंकि अपन को जो थर्ड स्टेप निकालेंगे निम्न डार्बू योग और ऊपरी डार्बू योग, उसमें अपन को ये काम देंगे। क्योंकि देखो अपन को स्मॉल, अगर अपन को जो अपन को निम्न डार्बू योग चाहिए तो यहाँ पे क्या करेंगे, स्मॉल से मल्टीप्लाई कर देंगे डेल आर को। कैपिटल चाहिए मतलब जो ऊपरी डार्बू योग चाहिए तो capital M R multiply del R कर देंगे, तो हमारे पास दोनों ऊपरी और निम्न जो हमारे पास में डार्बू योग है वो आपके पास में निकल कर आ जाएंगे। बस ये काम करना है। बताओ, स्टेप नंबर सेकंड कंप्लीट, ठीक है, गलती मत करना इस स्टेप में। अब आगे चलते हैं स्टेप नंबर थर्ड पे। स्टेप नंबर थर्ड आप सभी को मैंने बार बार बता रहा हूँ और उसमें गलती मत करना। तो चलो भैया स्टार्ट करते हैं अपने अगली स्टेप, निम्न एवं ऊपरी डार्बू योग की परिभाषा से। तो सबसे पहले यहाँ पे लिखते हैं अपन नाव। आप सभी को दिख रहा है क्या भैया? क्लियर दिख रहा है एकदम, बिल्कुल क्लियर दिख रहा है आपको, कोई दिक्कत नहीं है। नाव। और कई बच्चे क्या है बोलते हैं कि सर क्वालिटी कम आ रही है। अरे भैया क्वालिटी कम नहीं आ रही है, आपका जो यूट्यूब में जो क्वालिटी ऑप्शन है उसको बढ़ा दो, सात सौ बीस या एक हज़ार अस्सी पे कर दो उसको, फिर आपको अल्टीमेट क्वालिटी नज़र आएगी। आगे बात समझ में। अब यहाँ पे नाव कर देते हैं अपन सबसे पहले, और सबसे पहले निकालते हैं अपन यहाँ पे निम्न डार्बू योग, निम्न डार्बू योग। चलो भैया, और स्टेप नंबर आप लिख दो यहाँ पे, स्टेप नंबर कौन सी है, थर्ड, जिससे क्या है कि आपको भी थोड़ा समझने में आसानी रहेगी, स्टेप से समझोगे आप तो। आगे बात समझो, स्टेप नंबर क्या है, थर्ड है। अब निम्न डार्बू योग निकालना है, सिंपल फटाफट बताइए क्या बोलते हैं, एल एफ पी बोलते हैं क्या, बिल्कुल सही है सर, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। और समीशन में हम लगाते हैं कि आर बराबर वन से लेकर आर बराबर कितना है, एन तक है, और small M R multiply del R कर दो फटाफट। तो हमारे पास जो वैल्यू है वो आर बराबर वन से लेकर आर बराबर एन तक होगी। और यहाँ पे डेल आर का मान बताइए फटाफट, तो डेल आर नहीं, स्मॉल एम आर का मान बताइए। स्मॉल एम आर का जो मान है हमारे पास में कितना है, वो है आर माइनस का वन का स्क्वायर अपॉन में एन स्क्वायर मल्टीप्लाई में ए स्क्वायर और मल्टीप्लाई में करेंगे अपन ए अपॉन का एन, क्योंकि डेल आर का जो मान है वो ए अपॉन में एन है। चले अब यहाँ पे इसको थोड़ा सा सोल्व करेंगे अपन आगे की तरफ, तो यहाँ पे ले आओ इसको फटाफट, ठीक है। <clears throat> तो यहाँ पे देखो ध्यान से देखना कि हमारे पास में क्या वैल्यू बचेगी। देखो ए क्यूब अपॉन में एन का जो क्यूब है उसको अपन बाहर ले लेंगे। देखो ए क्यूब है अपॉन में जो एन क्यूब है, कहाँ से आया, ए रहा ये रहा A cube N square N, N cube हो जाएगा, ठीक है। बाहर लेके आ गए इसको समीशन से, तो ये आर बराबर वन से लेकर आर बराबर एन हो गया, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे हमारे पास आर माइनस का वन का स्क्वायर बच गया।
ठीक है। अब इसको क्या करेंगे, थोड़ा सा ओपन करेंगे अपन। ओपन कैसे करेंगे भैया, आप सभी को पता है, इसको थोड़ा आगे की तरफ ओपन करेंगे तो देखो ए क्यूब है हमारे पास में, अपन में एन क्यूब बाहर है। अब समेशन को ओपन करेंगे तो आप देखो कि हमारे पास में आर बराबर वन रखेंगे तो जीरो आएगा, तो जीरो कर देंगे। फिर उसके बाद में आगे चलेंगे तो वन का स्क्वायर प्लस में टू का square dot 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 dot, ये क्या हो जाएगा हमारे पास में एन माइनस वन का स्क्वायर हो जाएगा। बिल्कुल सही है, इसमें कोई डाउट है क्या? अब भैया फिर आपने वही शायद नाइन्थ क्लास की बात है, वहाँ पे ये एक एक्सरसाइज थी, है ना, नाइन्थ क्लास की बात है, वहाँ पे एक, एक एक्सरसाइज थी जिसमें ये फॉर्मूले आपको याद करवाए गए थे। क्या फॉर्मूले थे, देखो ध्यान से देखना। ये हमारे पास में है वन स्क्वायर प्लस का two square dot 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 n square, इसका फॉर्मूला होता है हमारे पास में एन, एन प्लस का वन और टू एन प्लस का वन अपॉन में क्या आता है सिक्स। लेकिन अपन किसका फॉर्मूला चाहिए, अपन को चाहिए वन स्क्वायर प्लस में two square dot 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 n minus का वन, यानी कि एक टर्म इसमें से अपन को कम करना है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा फिर हमारे पास में एन माइनस का वन, एन और टू एन माइनस का वन, ये हमारे पास में इसका फॉर्मूला बन जाएगा। अब आप ये फॉर्मूला अगर आपको याद है तो ये फॉर्मूला आप आराम से बना सकते हो। एक टर्म आपको इसमें से कम करनी है, बस माइनस एक कर दो। बताओ सही बात है कि नहीं है, कि नहीं है बताओ, ठीक है। तो ये हमारे पास में आ गई कंप्लीट, ठीक है। तो ये अब आपको वैल्यू रखनी है ये वाली यहाँ पे, फटाफट रखो यार वैल्यू। तो ये हमारे पास में क्या है, ए क्यूब अपॉन में एन क्यूब, ठीक है। और यहाँ पे मल्टीप्लाई में क्या कर देना आप, ये कर देना एन माइनस का वन, ठीक है, एन और टू एन माइनस का वन और अपॉन में कितना है सिक्स है, ठीक है। ये हमारे पास में क्या आ गया, हमारे पास में एल एफ पी आ गया, एल एफ पी हमारे पास में आ गया। इसमें थोड़ा सा अपन थोड़ा सा चेंज करना चाहें तो कैसे कर सकते हैं, देखो हम इसको लिख सकते हैं इस प्रकार, ए क्यूब अपॉन में सिक्स, सही है, कोई दिक्कत। उसके बाद में आप यहाँ पे थोड़ा सा देखो ध्यान से, तो मल्टीप्लाई करो एक बार, ठीक है। मल्टीप्लाई यहाँ पे करोगे तो ये एन से एक एन कैंसिल हो जाएगा हमारे पास में, भाई एक एन है ये हमारे पास में है, ये मल्टीप्लाई में है, तो मल्टीप्लाई में होगा तो एक एन से कैंसिल हो जाएगा हमारे पास में। तो इसको आप कैंसिल करोगे ना तो आपकी ये बनेगा, ये टर्म बनेगा वन माइनस का वन अपॉन का एन और टू और माइनस का वन बचेगा शायद, वन माइनस का वन अपॉन का एन। एक बार चेक कर लेता हूँ मैं। हाँ तो बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं है, हमारे पास ये वैल्यू आएगी। अब कई बच्चे कंफ्यूज हो रहे हैं कि ये वैल्यू कहाँ से आई, अरे कहीं से नहीं आई। यहाँ पे जब एन क्यूब था हमारे पास में तो एन से एन कैंसिल हो गया और जब अपन ने इसको डिवाइड करा अंदर की तरफ तो ये मल्टीप्लाई एन था तो ये एन तो कैंसिल हो गया। उसके बाद में जो ये एन है इनको अपन ने इस प्रकार टुकड़ों में तोड़ के लिख दिया, क्योंकि जब आप इसको एलसीएम लोगे तो क्या आएगा देखना भाई, ये हमारे पास में एन हो जाएगा माइनस का वन अपॉन का एन, तो ये हमारे पास वैल्यू बन जाएगी। उसके अलावा अपन बात करते हैं यहाँ पे एलसीएम लिया एन, तो ये हमारे पास में टू माइन टू एन माइनस का वन बन जाएगा और फिर अपन वहाँ पे एन स्क्वायर वापस बन जाएगा। तो कैसे भी कर लो, ये क्या है कि एक तरीके से हाँ टुकड़ों में तोड़ के लिख दिया, ये समझ लो आप, ठीक है। पहला काम कंप्लीट, यानी कि स्टेप नंबर आपने ये मतलब इसको समीकरण नंबर आप एक नाम दे दो, चलो ठीक है दे दिया। अब इसी प्रकार अपन को स्टेप नंबर थर्ड का सेकंड पार्ट निकालना पड़ेगा, ऊपरी डार्बू योग।
ऊपरी डार्बू योग निकालना पड़ेगा। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको, वही काम करना पड़ेगा भाई फटाफट। तो हमारे पास में यहाँ पे यहाँ पे एल एफ पी तो लिख दो, एल एफ पी, ठीक है। अब अपन को ऊपरी डार्बू योग निकालना पड़ेगा, तो कैसे निकालते हैं ये फटाफट वही काम करेंगे जो आपको करना पड़ेगा कि वही U F P is equal to summation R is equal to one, R is equal to N, capital M R multiply में del R is equal to summation R is equal to one N, ठीक है। एम आर का मान बताइए भैया, R square A square upon में एन स्क्वायर मल्टीप्लाई में डेल का मान ए अपॉन में एन। वहीं से ए क्यूब अपॉन में एन क्यूब बाहर ले लिया और समीशन में क्या आ गया हमारे पास में आर बराबर वन से लेकर एन और आर स्क्वायर। तो भैया क्या बनेगा यहाँ पे, यू एफ पी की अपन बात करते हैं फटाफट, तो ए क्यूब हमारे पास में है, एन क्यूब बाहर ले लिया, अंदर बनेगा तो देखो क्या बनेगा, जीरो बनेगा, ठीक है, जीरो तो नहीं बनेगा, एक ही बनेगा सीधा ही भैया, एक का स्क्वायर, फिर उसके बाद में प्लस में दो का स्क्वायर, प्लस में तीन का square, dot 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 N square. तो ये फॉर्मूला आपके सामने लिख रखा है, वो देख लो आप, आपके सामने लिख रखा है ये रहा, ये वाला, तो इसको लिख दो फटाफट आप। तो यहाँ पे देखो इसको लिखेंगे ए क्यूब अपॉन में क्या आ जाएगा एन क्यूब, मल्टीप्लाई में जो लिखेंगे वो लिखेंगे एन प्लस, ये वाला नहीं सॉरी ऊपर वाला, देखो ये वाला एन वाला, तो एन एन बाहर है हमारे पास में एन और एन प्लस वन और टू एन प्लस का वन अपॉन में कितना है हमारे पास में सिक्स है। इसको आप सोल्व करोगे थोड़ा सा आगे की तरफ तो वही इसी प्रकार बनाएंगे अपन, जैसे बना रखा है वैसे ही बना देंगे। ए क्यूब अपॉन में क्या आ जाएगा हमारे पास में सिक्स, ठीक है, और वन प्लस में वन अपॉन का एन आएगा और यहाँ पे टू प्लस का वन अपॉन आ जाएगा। जब आपको फुर्सत हो तो इन दोनों को आराम से सोल्व करके देख लेना कि यही आ रहा है कि नहीं आ रहा, ठीक है। वैसे बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं है। अब दोनों मान आ गए। स्टेप नंबर थर्ड हमारी कंप्लीट हो चुकी है कि फर्स्ट और सेकंड हमारे पास इक्वेशन आ गई। अब क्या करना है, कुछ नहीं करना है कि जो समीकरण नंबर फर्स्ट है, समीकरण नंबर सेकंड है, इनके ऊपर लिमिट अप्लाई कर देंगे और लिमिट अप्लाई करने के बाद में अपने पास में तुरंत अपने पास निम्न और ऊपरी Riemann समाकलन आ जाएगा और अपना आंसर भी आ जाएगा जो अपन को निकालना है, ठीक है। तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, बड़ा भी है और ठीक ठाक है, मतलब काम आ सकता है, चल जाए काम, यानी चार नंबर में सवाल आ सकता है, ठीक है। ये इस प्रकार का सवाल है। हाँ तो भैया निम्न Riemann समीकरण समा वो निकालते हैं समाकलन, आर समाकलन। तो यहाँ पे स्टेप नंबर फोर लिख दो भैया, स्टेप नंबर फोर है लास्ट स्टेप अपन इसको कहते हैं अपन, ठीक है। क्या करते हैं, सबसे पहले अपन निकालते हैं निम्न आर समाकलन। तो कैसे निकालेंगे निम्न आर समाकलन, बिल्कुल सिंपल सा काम है, बिल्कुल छोटा सा काम है कि भैया यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ लिख देते हैं, चलो जो हमारी लोअर लिमिट थी जीरो थी, तो जीरो पे बार लगाएंगे ए आएगा। उसके बाद में हमारे पास जो फंक्शन था एफ एक्स डॉट में डी एक्स, तो यहाँ पे फंक्शन भी लिख देंगे। फंक्शन क्या है हमारे पास में, ए नहीं x square, sorry x square dot में डी एक्स है। अब इज इक्वल टू में यहाँ पे वो लाइन आपको लिखनी पड़ेगी सुप्रीमम, ठीक है, एल एफ कोमा पी, ठीक है, ये यहाँ पे बंद, और पी बिलोंग्स टू, ये पी हमारे पास में विभाजनों का समूह, ग्रुप ऑफ पार्टीशन, ठीक है। उसके बाद में जीरो कोमा ये हमारे पास में ए, मतलब ये इस इंटरवल में बिलोंग करता है। तो आपको दिख रहा है उधर, अब देख के क्या करेगा, इधर क्या लिखा हुआ है, ये पी है बिलोंग करता है जीरो कोमा ए इंटरवल में, बस वो लिखा हुआ है, उसका क्या जरूरत है अपन को, इसका कुछ काम नहीं है। सेकेंड स्टेप हमारे पास में limit L F P n tends to infinity, मतलब अपन को यहाँ पे लिमिट लगानी पड़ेगी जो लोअर डार्बक सम है, बस और कुछ नहीं है। वो तो एक लिखना पड़ेगा आपको, एक नॉर्मली मतलब कार्यपूर्ति के लिए लिखना पड़ेगा, ये कह सकते हो आप। Zero comma a x square dot में डी एक्स आ जाएगा, इज इक्वल टू इसके ऊपर लिमिट अप्लाई करेंगे एन टेंस टू इन्फिनिटी। अभी इसकी वैल्यू कितनी थी हमारे पास में, ए क्यूब अपॉन में सिक्स, वन माइनस का वन अपॉन का एन और टू माइनस का वन अपॉन का एन, आपको याद ही हो गई होगी वैल्यू, ठीक है। उसके बाद इसको थोड़ा आगे सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, देखो हमारे पास में ए क्यूब ऐसे कैसे, ए क्यूब अपॉन में सिक्स ऐसे कैसे, मल्टीप्लाई में देख लो आप एन टेंस टू इन्फिनिटी, तो यहाँ पे वन अपॉन का एन है जीरो, ये वन अपॉन का एन, ये टू बन जाएगा हमारे पास में, तो कितना आ जाएगा देखो, ये हमारे पास में टू और टू एक टू टू दूना मतलब दो तिया छः, तो यहाँ पे ए क्यूब अपॉन कितना आ जाएगा तीन, देख लो आप, ठीक है। समीकरण नंबर आप इसको तीन नाम दे दो, क्योंकि उधर अपन ने दो नाम दे दिए थे, तो समीकरण है तीन हो गया ये अपने पास में। इसी प्रकार अपन सेकंड स्टेप निकालेंगे ऊपरी आर समाकलन, तो ऊपरी आर समाकलन निकालेंगे तो ये कैसे निकालेंगे भैया, ध्यान से सुनो। ऊपरी आर समाकलन के लिए अपन को क्या करना पड़ेगा, सिंपल सा काम करना पड़ेगा कि वही काम जो अपन ने भी किया, जीरो और यहाँ पे बार आएगा ए के ऊपर, एफ एक्स हमारे पास में ऐसे कैसे डी एक्स है, और उसके बाद में यहाँ पे क्या है वही जीरो ए बार है, एक्स स्क्वायर है, डॉट में डी एक्स है, और यहाँ पे आएगा हमारे पास में इनफीमम, इनफीमम आएगा, उसके बाद में यहाँ पे ये आएगा ये वाला साइन यू एफ पी, और यहाँ पे पी बिलोंग्स टू वही क्या है partition of group of partition, और ये जीरो कोमा ए हमारे पास में। यहाँ पे जो मेन काम तो ये करना पड़ेगा कि जो लिमिट है वो यहाँ पे अप्लाई करनी पड़ेगी अपन को यू एफ पी पे, और अपना काम करा, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे एन टेंस टू इन्फिनिटी आ जाएगा। अब यहाँ पे लिमिट को अप्लाई करेंगे तो ध्यान से देखना, वो का वो काम करेंगे जीरो, फिर यहाँ पे बार लगा दो जीरो के ऊपर, तो यहाँ पे ए के ऊपर लगेगा एक्स स्क्वायर डॉट में डी एक्स आएगा, और यहाँ पे आ, लिमिट ऐसे कैसे एन टेंस टू इन्फिनिटी है, और वो यहाँ पे वही है ए क्यूब अपॉन में सिक्स है, लेकिन यहाँ पे क्या आ जाएगा वन प्लस का वन अपॉन का एन है और टू प्लस का वन अपॉन का एन है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख लो इसके ऊपर लिमिट अप्लाई करोगे तो देखो ये जीरो, ये भी जीरो, और यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारे पास में ए क्यूब अपॉन में सिक्स मल्टीप्लाई में वन और मल्टीप्लाई में टू है, तो ये हमारे पास में कितना आ गया, वही ए क्यूब अपॉन में थ्री। ठीक है, समीकरण नंबर चार, समीकरण नंबर तीन और चार से आप क्या लिख सकते हो कि हमारे पास में दोनों आपस में बराबर हैं, यानी कि ऊपरी और निम्न आर समाकलन बराबर हैं। अर्थात अपन कह सकते हैं कि जो फलन है वो अंतराल जीरो कोमा ए में क्या है, आर समाकलनीय है। ठीक है, और यहाँ पे देखो जो अपन को प्रूफ करना था ना क्वेश्चन के अंतर्गत, तो वो ये करना था कि जो नॉर्मल समाकलन का मान आएगा वो भी हमारे पास कितना आएगा, ए क्यूब अपॉन में थ्री आएगा। तो इसको कैसे लिखना आता है, अतः आप लिख सकते हो समीकरण तीन व चार से, आपको एग्जाम में पूरी लैंग्वेज लिखनी है, समीकरण तीन और चार से। तो क्या लिखोगे आप कि समीकरण तीन और चार से आपस में बराबर हैं, ऊपरी आर समाकलन निम्न आर समाकलन देख लो आप। तो यहाँ पे हमारे पास में देखो जीरो से ए और हमारे पास में क्या है एक्स स्क्वायर डॉट में डी एक्स, और यहाँ पे इज इक्वल टू है हमारे पास में zero a bar x square dot में डी एक्स है, और integration zero to a normally x square dot में डी एक्स, इन सभी का जो मान है वो कितना आएगा हमारे पास में ए क्यूब अपॉन में थ्री आएगा, क्योंकि इन दोनों का मान यदि बराबर है, आपको दिख रहा है क्या, यदि इन दोनों का मान बराबर है x square dot d x बराबर x square dot d x, मतलब ये ऊपरी और निम्नी, तो ये समझ लीजिए कि हमारे पास में जो ये नॉर्मल इंटीग्रेशन है इसका भी वैल्यू बराबर होगा, तो ये अपना आंसर आ गया। ठीक है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, बाकी अच्छा मतलब बिल्कुल कॉन्सेप्ट भी काफ़ी अच्छा था और बड़ा भी था, ऐसी बात नहीं है। अगर आप एग्जाम में ढंग से प्रैक्टिस करके नहीं जाओगे तो आपको भी इतना ही टाइम लग जाएगा, मतलब पंद्रह बीस पच्चीस तीस मिनट का समय लग जाएगा अगर आप प्रैक्टिस करके नहीं जाओगे। आप प्रैक्टिस करके जाओगे तो पाँच मिनट का सवाल है। मैंने तो आपको समझाया है, बहुत कुछ करा, लिखा भी है, अपन को वहाँ पे समझाना थोड़ी है। अब देखो आपके दिमाग में मेरे हिसाब से स्टेप क्लियर हो गई होंगी, step number first second third fourth, उससे आपको ये मान लीजिए कि बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी। एक दो फॉर्मूले हैं उनको याद कर जाना आप, जैसे वन प्लस स्क्वायर वाला फॉर्मूला है, ठीक है, वो simple one plus one plus one one plus two n वाला फॉर्मूला है, तो ऐसे फॉर्मूले याद कर जाना जिससे कि आपके लिए और भी सहायता मिलेगी क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए। ठीक है, बाकी और इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो चले तो अब करते हैं अपना, अभी तो आधा घंटा हुआ है, अभी आगे चलते हैं अपन और क्लास को आगे बढ़ाते हैं और अपन चलते हैं। अब एक थ्योरम करेंगे शानदार सी, एक थ्योरम करेंगे, क्योंकि मतलब थ्योरम करे काफ़ी दिन हो गए, बहुत ज़्यादा दिन हो गए, क्योंकि मैंने बहुत पहले करवाई थी रियल को। तो अब अपन करते हैं रियल में वापस थ्योरम स्टार्ट। तो काफ़ी अच्छी थ्योरम है, तो प्रूफ करते हैं। तो थ्योरम को समझने के लिए देखो वही पेशेंस बनाए रखना और एक एक कॉन्सेप्ट को समझना। हालांकि जो कॉन्सेप्ट मैंने अभी तक डिस्कस करे हैं पिछले क्लासों में, उससे बाहर एक भी कॉन्सेप्ट नहीं है। अगर आपने पूरी क्लास ढंग से ली है तो आपको सारे कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है, तो चलते हैं थ्योरम को स्टार्ट करते हैं आप। तो भैया थ्योरम मैंने आपके सामने लिख दी है और अब आएगा मज़ा थ्योरम को सोल्व करने में। ठीक है, तो किसी भी थ्योरम को सोल्व करते हैं ना अपन, तो उस थ्योरम की सबसे पहले तो आपको क्या है कि लैंग्वेज को समझना पड़ेगा कि आखिरकार जो थ्योरम है वो अपन से क्या कहने की कोशिश कर रही है और क्या करना पड़ेगा अपन को क्वेश्चन के मतलब थ्योरम के अंतर्गत। ठीक है, तो थ्योरम को ध्यान से पढ़ना, जो भी मैंने आपको पढ़ा रखा है अभी तक उससे बाहर नहीं है कुछ भी, एक भी पॉइंट बाहर नहीं है, देखना आप ध्यान से। यदि फलन एफ है हमारे पास में कोई, अंतराल ए से बी में परिभाषित एवं क्या है, परिबद्ध वास्तविक फलन है तथा स्मॉल एम तथा कैपिटल एम है वो फलन के जो अंतराल ए को बी में है वो क्रम से कैसे हैं, निम्नक हैं और उच्चक हैं। पूरी थ्योरम टिकी हुई है वो यहाँ पे निम्नक और उच्चक इन दोनों वर्ड्स पे टिकी हुई है। तो अपन को जो प्रूफ करना है वो करना है कि एम बी माइनस का A less than equal to L F P, ठीक है, और यहाँ पे greater than equal to U, मतलब ये हमारे पास में यू एफ पी और यहाँ पे हमारे पास में greater than equal to M B minus का ए। तो क्या दिक्कत बताओ इसमें, इसमें प्रूफ करना है अपने को। तो आपको एक बात मैं बताऊं कि आपको एक चीज़ समझ में आई कि नहीं आई। ये हमारे पास में थ्योरम के अंतर्गत जो आपको दे रखा है उसमें एक चीज़ आपको क्लियर होनी चाहिए कि जो स्मॉल एम है और कैपिटल एम है वो फलन के निम्नक और उच्चक दे रखे हैं। क्या दे रखे हैं, निम्नक और उच्चक। बस इस बात को आप समझ लो, मतलब निम्नक का मतलब क्या होता है, सबसे छोटा, और उच्चक का मतलब सबसे बड़ा। बस इतना समझ लो, उसके बाद में थ्योरम तो मैं आपके दिमाग में सेट कर दूंगा। बस थ्योरम को साथ के साथ देखते रहना, आपके दिमाग में लास्ट तक अगर थ्योरम सेट नहीं कर दी ना तो वही नाम बदल देना अपना, ठीक है। तो बने रहिए हमारे साथ में। तो अभी स्टार्ट करते हैं थ्योरम के प्रूफ को। ज़्यादा बार बार थ्योरम को पढ़ने से भी कुछ नहीं होगा। जो मैंने आपको समझाना था मैं निम्नक और उच्चक वो मैंने आपको बता दिए हैं कि यहाँ पे आपको फोकस करना है इस थ्योरम के अंतर्गत। और आप इस थ्योरम को पहचान भी सकते हो इससे कि जब भी एग्जाम में आएगी ना तब आप इस थ्योरम को निम्नक और उच्चक से पहचान सकते हो। आगे बात समझ में। तो अब यहाँ पे प्रूफ करना है तो आपको नोट्स मैंने दे दिए हैं टेलीग्राम पे, तो वहाँ पे देखो इसकी लैंग्वेज लिखी हुई है। लैंग्वेज क्या है, तो लैंग्वेज से जो है मैं इसको बोल देता हूँ, बाकी कुछ नहीं है लैंग्वेज में। जो ये क्वेश्चन लिखा हुआ है ना, अरे यार आपने सेकेंड यूनिट अगर आपसे पढ़ रखी है मेरे जैसे मैंने चैनल पर पढ़ा रखी है वैसे पढ़ रखा है आपने, और कहाँ से लैंग्वेज देख लो आप आराम से। माना यदि फलन, देखो यहाँ देखना, माना यदि फलन, यहाँ पे आगे लिखना है माना, माना यदि फलन एफ अंतराल ए से बी में परिभाषित वास्तविक फलन है तथा एम स्मॉल एम और कैपिटल एम क्या है यहाँ पे जो उच्चक और निम्नक हैं, और बस इतना लिखना है आपको। और ये यहाँ तक लिख रखा है ना, यहाँ तक बस आपको आगे लगा देना माना, माना लगा देना है। उसके बाद में बस आपको ये ऐसे कैसे सोल्व करना है, बस मतलब जैसे है इसको ऐसे कैसे लिख देना है। उसके बाद में क्या करना है कि सबसे पहले तो थ्योरम के अंतर्गत भी अपन को ये करना पड़ेगा, जो इंटरवल दे रखा है अपन को ए से बी में, उसको अपन को एन पार्ट्स में डिवाइड करना है। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन नहीं है, ये क्या है, थ्योरम है। तो थ्योरम में जो एन पार्ट्स में अपन डिवाइड करेंगे थोड़ा सा क्या करेंगे, अलग करेंगे, ठीक है। तो क्या करेंगे, देखो इतना मैंने आपको बता दिया कि लैंग्वेज आपको यहाँ से माना माना लिखना है आगे और पूरा क्वेश्चन आपको यहाँ तक उतार देना है ऐसे कैसे, ठीक है, ऐसे के ऐसे। और यहाँ पे जो ये लिखा हुआ है ना तो उच्चक है तो उसके बाद में क्या क्या करना है, तो को उठा देना है आपको और इसकी जगह लिखना है तब हमें सिद्ध करना है ये, बस इतना काम करना है, बाकी पूरा आपको यहाँ पे क्वेश्चन से उतारना है। आगे जो सोल्व करेंगे अपन वो करेंगे यहाँ से, देखो ध्यान से देखना। सर्वप्रथम करेंगे, सर्वप्रथम क्या करते हैं भैया, स्टेप अपन करते हैं कि जो हमारा इंटरवल दे रखा है ए से बी में, उसको अपन एन पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, एन भागों में बांटते हैं। चलो ठीक है यार, एन पार्ट्स में बांटते हैं, ठीक है, एन पार्ट्स में उसको डिवाइड करते हैं। तो कैसे करेंगे देखना, सब कुछ काम जो चलता है थ्योरम के अंतर्गत तो लेट करके चलता है भैया माना, तो माना I is equal to क्या है हमारे पास में है, ए कोमा बी इंटरवल है, और मैंने इसको एन पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। अब देखो ईमानदारी से बताना कि ये जो क्लोज इंटरवल ए बी है इसमें फर्स्ट टर्म कौन सा है, ए है, क्योंकि क्लोज इंटरवल दे रखा है, और एंड का जो टर्म है, लास्ट वाला जो टर्म होगा वो कितना है, बी है, है कि नहीं है। तो आप यहाँ पे आराम से लिख सकते हो ए बराबर जैसे एक्स नोट लिख दिया आपने, कोमा यहाँ पे फिर X one comma X two, इस प्रकार मैंने क्या कर दिया कि इसको एन पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। कर सकते हैं इसमें एक्स एन माइनस का वन और एक्स एन, और लास्ट का जो टर्म है एक्स एन है वो कितना है हमारे पास में बी है। तो ये मैंने क्या कर दिया, थ्योरम के अंतर्गत ए बी को मैंने पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। लेकिन कई बच्चे बोलेंगे सर यहाँ पे जब आप इसको एन पार्ट्स में डिवाइड कर रहे हो थ्योरम के अंतर्गत, तो जब वहाँ पे अपन ने क्वेश्चन के अंतर्गत कैसे किया था, बी माइनस का ए अपॉन में एन, तो उस थ्योरम उस प्रकार आप इसको सोल्व करोगे ना तो ये थ्योरम हो सकती है, लेकिन वो डिफिकल्ट बन जाएगी उसके लिए, क्योंकि अब यहाँ पे जो टर्म्स हैं वो सिंपल हैं। अब जब आगे काम पड़ेगा तो इसको किसी प्रकार से अपन अरेंज कर सकते हैं, लेकिन उस टर्म्स को आपको थोड़ा सा क्या है कैंसिल करने में भी, तो उसमें जोड़ने में भी थोड़ी सी क्या है आपको प्रॉब्लम हो सकती है, इसलिए आप ये पैटर्न फॉलो करिए, ठीक है। लेकिन अगर आपका दिमाग अच्छा चलता है कोई दिक्कत नहीं है, आप प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हो, तो आप उस टर्म उस प्रकार भी आराम से कर सकते हो। अपन को तो एन पार्ट्स में डिवाइड करना है, कैसे भी करो, अपन को मतलब नहीं है, ठीक है। तो मैंने क्या करा कि जो अपने पास इंटरवल ए बी दे रखा है उसको मैंने एन पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, मतलब इस प्रकार टुकड़ों में तोड़ दिया। चलें आगे, तो ये अपना फर्स्ट काम था, ये क्या था हमारा फर्स्ट काम था। अब सेकंड काम क्या करना पड़ेगा, देखो ध्यान से सुनना। अब सेकंड काम क्या है कि आप सभी को पता है कि हम जो हम काम करते हैं वो हम एन वे अंतराल के लिए करते हैं, एन वे ऊपर अंतराल के लिए, बात बराबर ही है। तो भैया सेकंड काम जो अपना स्टेप नंबर वही चल रहा है जिस प्रकार क्वेश्चन कर रहे थे ना उसी प्रकार ही थ्योरम है। तो सेकंड स्टेप क्या करेंगे, देखो माना हमारे पास में सेकंड काम जो करेंगे वो अपन करेंगे I R is equal to हमारे पास में जो यहाँ पे आर अंतराल है वो क्या है, आर माइनस का वन है हमारे पास में, या आई आर है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, आराम से देखो कि ये एक्स आर माइनस का वन कोमा एक्स आर हो गया हमारे पास में। तो ये क्या है हमारे पास में है आर वा, यहाँ पे ब्रैकेट में लिख देता हूँ मैं आर वा उप अंतराल है, ये उप अंतराल।
क्या है, आर व उप अंतराल है, ठीक है। तो आर व उप अंतराल है तो अब यहाँ पे आप देखोगे आपको वही टर्म फाइंड करने पड़ेंगे, कौन कौन से, देखो एक तो हमारे पास में डेल आर, एक स्मॉल एम आर, एक कैपिटल एम आर, क्योंकि इन सब की आवश्यकता पड़ेगी अपन को, ठीक है। तो भैया ये देख सकते हो आप यहाँ पे इस थ्योरम में, अब देखो ध्यान से, मैंने बताया आई आर वा उप अंतराल है, अब यहाँ पे del R, small M R, capital M R है, ठीक है। अब इसको फाइंड कैसे करेंगे, अब यार इतना तो आपको दिमाग लगा लिया होगा आपने और लगा लेना चाहिए, क्योंकि देखो डेल आर क्या होता है, डेल आर होता है कैपिटल माइनस स्मॉल। तो आप देख सकते हो यहाँ पे और आराम से निकाल सकते हैं एक्स आर माइनस का एक्स आर माइनस का वन, सिंपल। अब यहाँ पे जो एम आर है और जो कैपिटल एम आर है वो कैसे यहाँ पे फाइंड करें, भाई एम आर है कैपिटल एम आर है वो कैसे फाइंड करेंगे, इसके लिए यहाँ पे थोड़ा सा अपन को देखना पड़ेगा, ध्यान से देखना एक बार आप, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे अपन को जो अंतराल दे रखा है ये दे रखा है, देखो एक्स आर माइनस का वन एक्स आर, ठीक है। लेकिन अपन क्या करना है यहाँ पे क्वेश्चन सोल्व नहीं करना, अपन को यहाँ पे करना है डेरिवेशन, यानी कि थ्योरम प्रूफ करनी है। तो थ्योरम के हिसाब से अपन को चलना पड़ेगा। बात सही है कि नहीं बताओ, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे अपन को प्रूफ करना है, आप देख सकते हो क्वेश्चन के अंतर्गत ये प्रूफ करना है अपन को। अब यहाँ पे अपन यहाँ पे देख सकते, एक दिमाग लगाएं एक बार, तो एम आर और इस कैपिटल एम आर तो आप यहाँ पे निकाल सकते हो। देख लो ये हमारे पास में एक्स आर माइनस का वन है वो स्मॉल एम आर हो जाएगा, और जो एक्स आर वो कैपिटल एम आर हो जाएगा। लेकिन उसे कोई तात्पर्य नहीं है, यहाँ पे अपन को जो थ्योरम का स्टेटमेंट है उसको ध्यान में रखते हुए काम करना है, ठीक है। अब एक बात मुझे बताइए, यहाँ पे क्या कहा गया है, मैं दोबारा एक बार थ्योरम का स्टेटमेंट आपको बताता हूँ। यहाँ पे कहा गया है आपसे कि जो स्मॉल एम है, ध्यान देना मैं स्मॉल एम की बात कर रहा हूँ ना कि स्मॉल एम आर की, ठीक है। तो स्मॉल एम और कैपिटल एम फलन के अंतराल ए कोमा बी में क्रमशः निम्नक और उच्चक हैं। इससे मतलब समझना ध्यान से क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ मैं। तो यहाँ पे देखना अब मैं क्या लिख रहा हूँ, अतः अतः उप अंतराल के अंतर्गत, उप अंतराल में, उप अंतराल में निम्नक व उच्चक की सहायता से, निम्नक व उच्चक, क्योंकि अपन को दे रखा है कि जो स्मॉल एम है वो कैसा है, निम्नक है, और कैपिटल एम है वो कैसा है, उच्चक है। तो भैया फिर स्मॉल एम आर और इसकी कहानी है ना वो अब देखना मैं कैसे फाइंड करता हूँ, ध्यान से देखना आप। इसको अपन ऊपर कर देते हैं। अब फोकस करना, क्या कहा कि जो स्मॉल एम है वो सबसे छोटा है, क्योंकि कहा गया है कि वो कैसा है, निम्नक है, इस बात से सहमत हो। तो भैया अगर ये सबसे छोटा है तो ये गारंटी के साथ मैं कह सकता हूँ जो स्मॉल एम आर है इससे तो बड़ा ही होगा, क्या इस बात से सहमत हो आप? कई बच्चे इस लाइन को नहीं समझ पाए हैं, तो घबराए नहीं, मैं इसको एक बार बता रहा हूँ थ्योरम को पूरा, उसके बाद में थ्योरम का अपन दोबारा कंप्लीट रिवीजन करेंगे। तो मैं दोबारा एक बार समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि भैया हमें थ्योरम में साफ साफ कहा गया है कि जो स्मॉल एम है वो क्या है, निम्नक है। निम्नक का मतलब क्या होता है, सबसे छोटा, यानी कि उससे छोटा तो वो कुछ मतलब इससे छोटा हो ही नहीं सकता। और उच्च का मतलब सबसे बड़ा, उससे बड़ा उस इंटरवल में नहीं हो सकता, मतलब नहीं हो सकता। तो अब एक बात मुझे बताइए कि स्मॉल एम सबसे छोटा है तो भैया फिर जो स्मॉल एम आर है वो स्मॉल एम से तो बड़ा ही होगा थोड़ा सा, तो बिल्कुल सही है। आगे चलें। अब भैया एक बात और कह दी इन्होंने कि जो सबसे बड़ा है ना, वो सबसे बड़ा है वो हमारे पास में कैपिटल एम है। तो भैया अब मैं एक बात तो ये कह सकता हूँ कि जो इस कैप मतलब यहाँ पे जो कैपिटल एम आर है वो इससे तो छोटा ही होगा, ये इक्वल हो सकता है, और ये हमारे पास जो कैपिटल एम आर है वो इससे बड़ा ही होगा, साफ सी बात है भाई, कैपिटल एम आर है तो बड़ा ही होगा। तो जो ये लाइन है ना, वेरी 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 इंपॉर्टेंट जो लाइन है वो ये है, वेरी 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 इंपॉर्टेंट, क्योंकि अगर ये लाइन आपको समझ में आ गई तो समझ लीजिए पूरी थ्योरम आपके मुट्ठी में है। क्योंकि अभी तक ऊपर ने क्या करा है, अभी तक अपन ने ऊपर कुछ नहीं किया, इसको एन पार्ट्स में डिवाइड करा, आर में अंतराल के लिए बात कर रहे हैं, और उसके बाद में यहाँ पे अपन को डेल आर का मान निकाल लिया अपन ने, ठीक है। उसके बाद में एम आर है, ठीक है, और कैपिटल एम आर, इसकी वैल्यू अपन को यहाँ से नहीं लिखनी है, मतलब यहाँ से नहीं लिखनी है, अपन को थ्योरम के स्टेटमेंट जाना है, वहाँ पे उन्होंने साफ कह दिया है कि यहाँ पे जो स्मॉल एम आर है, सॉरी स्मॉल एम है, वो क्या है हमारे पास में निम्नक है, और जो कैपिटल एम है उच्चक है। तो निम्नक और उच्चक का तो ये मतलब हुआ कि जो निम्नक मतलब सबसे छोटा, उच्चक मतलब सबसे बड़ा। तो ये एम आर है वो क्या है कि इससे थोड़ा सा बड़ा ही होगा, और जो कैपिटल एम सबसे बड़ा होगा तो ये जो कैपिटल एम आर है वो इससे थोड़ा छोटा होगा। कैसे भी समझ लीजिए आपके हिसाब से, अब मैं जैसे बोलूँगा वैसे आपको समझने की आवश्यकता नहीं है, आप तो बस ये ध्यान में रखना कि जो स्मॉल है सबसे छोटा है और कैपिटल है सबसे बड़ा है, उसके बाद में आप खुद अरेंज कर सकते हो। अब भैया मैंने क्या करा, अगला स्टेप मैंने क्या करा कि मैंने इसको डेल आर से मल्टीप्लाई कर दिया चारों टर्म्स को, देखना ध्यान से, एम डेल आर मतलब बिल्कुल वो का वो है जैसा कि मैंने लिख रहा हूँ डेल आर, मतलब डेल आर से मतलब पूरे टर्म्स को मल्टीप्लाई कर दिया। तो ध्यान से देखना क्या होगा फिर इसको मल्टीप्लाई करने से, देखना वो तो आप देख लेना क्या चेंज होते हैं इसमें नहीं होते हैं, ठीक है। ये अपने लिख दिया इसको डेल आर से मल्टीप्लाई करने के बाद में, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो, अगर मैं यहाँ पे जैसे डेल आर की बात हो रही है तो यहाँ पे मैं समीशन लगाता हूँ, जैसे ध्यान से देखना एक बार, ये स्टेप है बस काम के, इसके अलावा और कुछ काम का नहीं है इसमें। जैसे मैं यहाँ पे समेशन लगाता हूँ तो देखो समेशन लगाएंगे आर के लिए तो जो स्मॉल एम है वो तो भैया क्या हो जाएगा, बाहर की तरफ कांस्टेंट है वो तो साफ सी बात है, जो आर है जिसमें मौजूद है उसी पे तो लगेगा समेशन, तो आर बराबर वन से लेकर आर बराबर एन तक, ठीक है। उसके बाद में यही ग्रेटर देन आपको दिख रहा है साफ साफ, कोई दिक्कत नहीं, साफ साफ दिख रहा है। उसके बाद में यहाँ पे अपन बात करते हैं कैपिटल ये आएगा, उसके बाद में यहाँ पे वही समेशन लगाएंगे तो देखो यहाँ पे तो दोनों में समेशन है, आर यहाँ पे भी है, आर यहाँ पे भी है, तो ये अंदर ही रहेगा, और यहाँ पे आर इज इक्वल टू वन से लेकर आर इज इक्वल टू एन तक। उसके बाद में भी फिर हमारे पास में कैपिटल एम आर है और डेल आर है, यानी कि यहाँ पे भी जो समेशन है वो लगेगा और ये कैपिटल एम आर अंदर ही रहेगा, क्योंकि भैया आर अपना लिमिट लगा रहे हैं तो आर ही लिमिट लगाएंगे तो आर अंदर है मौजूद। उसके बाद में यहाँ पे देखो कैपिटल में बात करते हैं तो यहाँ पे एम बाहर आएगा क्योंकि एम है कांस्टेंट की तरह कार्य करेगा, और यहाँ पे समेशन आएगा और आर इक्वल टू वन से लेकर आर इक्वल टू एन और डेल्टा आर अंदर। क्या इस लाइन को आपको समझने में दिक्कत आई? यहाँ से जब ये लाइन मैंने लिखी है इसमें आप किसी को दिक्कत आई? कुछ नहीं किया, बताओ। मैंने यहाँ पे डेल्टा आर से मल्टीप्लाई कर दिया, उसके बाद में समेशन लगा दिया मैंने। अब जहाँ पे आर का फंक्शन था वहाँ पे ये समेशन लग गया, जहाँ पे नहीं था उसको कांस्टेंट के रूप में मैंने बाहर लिख दिया, यानी कि देखो स्मॉल एम आर और कैपिटल एम आर को मैंने बाहर लिख दिया क्योंकि यहाँ पे आर का फंक्शन मौजूद नहीं है। आगे बात समझ में। अब आप मुझे बता सकते हो क्या, बता सकते हो क्या कि ये क्या है और ये क्या है? तो यहाँ पे देखना हंड्रेड में से ट्वेंटी परसेंट बच्चे क्लिक कर सकते हैं कि क्या होगा। आप देख सकते हो आप कि आप ट्वेंटी परसेंट में आते हो या फिर आप एट्टी परसेंट में आते हो। तो फटाफट कमेंट करके बताओ कि ये दोनों क्या हैं। फटाफट, मैं इंतज़ार कर रहा हूँ क्योंकि टाइप करने में थोड़ा टाइम लगता है बच्चों को। तो फटाफट कमेंट करेंगे फटाफट कि ये small M R delta R क्या है और capital M R delta R क्या है। सभी कमेंट करेंगे, करेंगे अभी, फटाफट करो, टाइपिंग में जल्दी करो भैया, टाइम मत लगाओ फटाफट। <clears throat> तो मेरे हिसाब से कमेंट आना, अच्छा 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 चलो ठीक है ठीक है ठीक है। तो ये क्या है हमारे पास में, ये हमारे पास में है डार्बेक्सम, निम्न डार्बेक्सम, और ये हमारे पास में ऊपरी डार्बेक्सम, यानी कि ये हमारे पास में क्या है L F P, L F P, और ये हमारे पास में यू एफ पी। तो आप यहाँ पे ब्रैकेट में लिख सकते हो, ये हमारे पास में क्या है एल एफ पी, और ये हमारे पास में क्या हो जाएगा यू एफ पी। इसका मतलब क्या हुआ, एल एफ पी का मतलब होता है हमारे पास में निम्न डार्बेक्सम और यू एफ पी का उच्च डार्बेक्सम, ऊपरी डार्बेक्सम, ठीक है। इतना कर दिया अपन ने, कोई दिक्कत नहीं है। अब थोड़ा सा ध्यान देखना स्टेप को, स्टेप को थोड़ा सा ध्यान देखना, मैं इस जगह को बचा लेता हूँ क्योंकि काम आएगी अपने थोड़ा सा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ध्यान से देखना कि जो ये समेशन डेल आर है इसको अगर मैं थोड़ा सा सोल्व करूँ, इसको थोड़ा मैं ऊपर कर देता हूँ ना, यहाँ पे जो समेशन डेल आर है ना इसको मैं थोड़ा सोल्व करना चाहता हूँ भैया।
आर बराबर वन समीशन डेल आर। इसको मैं थोड़ा सोल्व करूँ तो कैसे लिखूंगा देखना, ये डेल आर है। अब यहाँ पे आर बराबर वन से लेकर एन तक है, यानी कि देखो डेल वन प्लस में del two dot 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 आगे चलेगा और डेल एन तक चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब मुझे बताइए कि जहाँ पे अपन ने देखा था, देखो अभी हमारे पास में ये रहा इंटरवल, ध्यान देखना मैं कहाँ पे आपको ले जाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये हमारे पास में इंटरवल है x naught, x one, x two, x R, ये हमारे पास में इंटरवल था। अब यहाँ पे अगर मैं डेल वन की बात करता हूँ, डेल टू की बात करता हूँ, डेल एन की बात करता हूँ, तो आप कैसे निकालोगे? डेल वन निकालूंगा तो कैसे निकालेंगे, एक्स वन माइनस का एक्स नोट है कि नहीं है। तो डेल क्या होता है, ऊपरी माइनस का निम्नी। अब यहाँ पे डेल वन की मान बात मान की बात करता हूँ मैं, तो देखो ध्यान से, एक्स वन माइनस का एक्स नोट होगा या नहीं होगा, सभी एक साथ क्या है थोड़ा, अब यार थ्योरम है ना, थ्योरम में टाइम लगता है, थ्योरम में टाइम लगता है और थ्योरम में दिमाग घूमता है। अभी क्वेश्चन थे, क्वेश्चन चल रहे थे सीधे सीधे, लेकिन अब थ्योरम आई है, थ्योरम में थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना पड़ेगा। अब मैंने क्या कहा कि मैं इस समीशन को सोल्व करना चाहता हूँ, ये वाले समीशन, ठीक है। अब मैंने इसको सोल्व करने के लिए क्या करा कि यहाँ पे देखो सिंपल समीशन डेल आर, ठीक है, आर इक्वल टू वन से लेकर एन, मैंने del one del two del three del N लिख दिया। अब भैया मुझे डेल एन का मान चाहिए तो कहाँ से लिखूंगा, इस इंटरवल में से तो लिखना पड़ेगा। अब कैसे लिखेंगे, डेल वन क्या होता है भाई, अंतराल होता है हमारा, लेंथ ऑफ इंटरवल, यानी कि अंतराल की लंबाई होती है। लंबाई क्या होती है, ऊपरी मतलब जो बड़ा माइनस का छोटा। अब यहाँ पे बड़ा क्या है, अगर अपन इसको बात करें तो ये इंटरवल I one ही तो है, ये हमारे पास अगला आई टू होगा, I three होगा, इसी प्रकार del one del two del three निकलेगा। बिल्कुल सही है कि नहीं है, समझने की कोशिश करो भैया थोड़ा सा। अब यहाँ पे डेल वन का मान एक्स वन माइनस का एक्स नोट आ गया। इसी के साथ में जब अपन डेल टू का मान निकालेंगे तो कैसे आएगा, एक्स थ्री माइनस का एक्स नोट, ठीक है, एक्स थ्री माइनस का क्या जाएगा, sorry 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 del two का मान कैसे आएगा, डेल टू का मान आएगा एक्स टू माइनस का एक्स वन आएगा, तो एक्स टू माइनस का एक्स वन आएगा। इसी प्रकार जब आप डेल थ्री का मान निकालोगे तो एक्स थ्री माइनस का एक्स टू आएगा। तो आगे चलेंगे ना इसी प्रकार, तो आगे चलते चलेंगे डॉट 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 डॉट, और फिर हमारे पास एक्स एन का निकालेंगे तो क्या आएगा, एक्स एन माइनस का एक्स एन माइनस का वन। अब देखो ध्यान से, अब हमारे पास में ये यहाँ पे क्या है, ये एक्स टू है, ये हमारे पास में एक्स वन है। ये एक्स वन से देखो ध्यान से, ये एक्स वन से ये एक्स वन कैंसिल, ये एक्स टू से इधर का जो एक्स टू होगा कोई आगे का उससे कैंसिल हो जाएगा, और ये एक्स एन माइनस का वन और इधर कोई एक्स एन माइनस वन उससे कैंसिल हो जाएगा। यानी कि हमारे पास जो टर्म बचेगा ना वो बचेगा हमारे पास में सिंपली एक्स एन और माइनस का हमारे पास में एक्स नोट, मतलब सबसे बड़ा टर्म बचेगा एक्स एन और सबसे छोटा कौन सा है एक्स नोट, ये बचेगा। अब आप मुझे बताइए इस इंटरवल के अंतर्गत एक्स नोट का मान कितना है, ए है या नहीं है, और हमारे पास जो एक्स एन का मान है वो बी है या नहीं है। तो हमारे पास जो एक्स एन माइनस का एक्स नोट है इसका जो मान आया है वो कितना है, बी माइनस का ए। भैया हो गया पूरा सवाल।
हो गया पूरा सवाल, बस यही तो करना था अपन को, और करना क्या है इसमें बताओ। अब बताओ हमारे पास में क्या है, कुछ नहीं है, सिंपल सा काम करना है अपन को। जो अपन को प्रूफ करना था वो हमारे पास में आपके सामने आ चुका है, जो प्रूफ करना था वो आपके सामने आ गया है। कैसे, आप देखो यहाँ पे मैंने ये लाइन मैंने आपको लिख दी है कंप्लीट, ठीक है। अब क्या करना है, जहाँ पे आपको समीशन डेल आर दिख रहा है ना, समीशन डेल आर, वहाँ पे आपको बी माइनस का ए टिका देना है। तो टिकाओ दो फटाफट। तो यहाँ पे टिकाओगे देखो आप क्या आएगा, देखो एम, ठीक है। फिर यहाँ पे ये समीशन डेल आर है, इसकी जगह टिकाओ बी माइनस का ए, देखना आंसर आ रहा है भाई फटाफट। उसके बाद में यहाँ पे समीशन ये के मतलब ये हमारे पास में ग्रेटर देन इक्वल टू आएगा, यहाँ पे एम आर डेल आर क्या है, ये हमारे पास में एल एफ पी है, तो यहाँ पे एल एफ पी लिख दो। उसके बाद में यहाँ पे ग्रेटर देन इक्वल टू आएगा, फिर ये पी, ये हमारे पास में क्या आ जाएगा, यू एफ पी हो जाएगा, ठीक है। और ये हमारे पास में लास्ट में अपन लिखेंगे तो इसका मान देखो ये कैपिटल एम हमारे पास में ऐसे कैसे रहेगा, और समीशन डेल आर का मान कितना लिखेंगे, बी माइनस का ए, और ये अपन को प्रूव करना था। देख लो आंसर आ गया, ये रहा एम बी माइनस का A L F P U F P M B minus का। तो चलो इस थ्योरम को दोबारा एक बार वापस कचरा बनाते हैं, क्योंकि थ्योरम है ये, क्वेश्चन नहीं है, ठीक है। थ्योरम को समझने में दुगना टाइम लगता है क्वेश्चन को समझने के लिए, ठीक है, दुगना क्या तिगना ही मान लीजिए आप। अब फटाफट देखो मैं एक बार में इसका दोबारा एक एक चीज़ को खोल के एक्सप्लेन कर देता हूँ, ठीक है। आपको जहाँ पे दिक्कत आती है वहाँ पे आप तुरंत समझ लेना, ठीक है। अब मैं फटाफट करूँगा रिविजन इसका। कुछ नहीं भैया, थ्योरम है हमारे पास में। थ्योरम क्या करिए, एक हमारे पास फलन है, अंतराल आपको ए बी दे रखा है, उसमें परिभाषित परिबद्ध है। वहाँ पे उसने साफ साफ कह दिया कि स्मॉल है मैं वो क्या है, निम्नक है, सबसे छोटा पद है, और जो कैपिटल एम है उच्चक है, सबसे बड़ा है, ठीक है। तब अपन को प्रूव करना है ये वाला, ये वाला काम अपन को प्रूव करना है। तो फिर मैंने क्या कहा भैया, हमने लैंग्वेज लिख रखी है, तो लैंग्वेज को यहाँ पे आप बना सकते हो, नोट्स में देख कर भी बना सकते हो आप। मैंने नोट टेलीग्राम पे डाल दिए हैं, टेलीग्राम किसने ज्वाइन नहीं करा तो कर लो फटाफट। अब भैया यहाँ पे मैंने ये लिख दिया। उसके बाद में सर्वप्रथम क्या करना है, अपन को जो इंटरवल दे रखा है उसको अपन को एन पार्ट्स में डिवाइड करना है। एन पार्ट्स में डिवाइड किया। अब कई बच्चों का यहाँ पे सवाल रहेगा सर एन पार्ट्स में डिवाइड ऐसे ही क्यों किया, तो मैंने आपको एक बात बताई कि जो हमने थ्योरम में अपन करेंगे, जो भी काम करेंगे वो बिल्कुल ईजी करने के लिए करेंगे। अब मैंने आपसे कहा कि बी माइनस का ए अपॉन का एन है, उससे भी आप कर सकते हो, लेकिन फिर उससे क्या है कि आपको कैलकुलेशन में ईजी, मतलब क्या होगा कैलकुलेशन में क्या होगा कि थोड़ा सा आपको डिफिकल्ट महसूस हो, मतलब कठिनाई महसूस होगी। अब लेकिन कई बच्चे क्या होंगे, सर करो उससे, तो भैया आप उससे करके देख सकते हो, आपका आंसर गलत नहीं आएगा, करके देखना। जिसके मन में डाउट होगा ना वो करके अवश्य देखेगा, तो उसको करके आप देख लेना उससे, ठीक है। बी माइनस का अपॉन का एन से, तो और बाकियों को दिक्कत नहीं है तो वो आराम से को सोल्व कर सकता है। तो हमने क्या करा, ए बी, तो यहाँ पे अपन ने इसको एन पार्ट्स में डिवाइड करना है, तो कैसे भी करो, कर दिया X naught X one X two X R minus का वन एक्स आर, ठीक है। ये हमने इसको मतलब एन टाइम एन पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है, ठीक है। बिल्कुल क्लियर रखना एक एक चीज़ को, तब जाके समझ में आएगी चीज़ें। फिर हमारे पास में हमने कहा भाई सेकंड स्टेप की बात करते हैं। फर्स्ट फर्स्ट स्टेप में हमने एन पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। सेकंड स्टेप की बात करते हैं तो वहाँ पे हम आर वे अंतराल के लिए बात करते हैं, तो आर वे अंतराल आपके सामने है, वहाँ पे अपने डेल आर का मान निकाला। कैसे निकालते हैं भैया, डेल आर का जो मान है आ, सबसे ज़्यादा में से सबसे कम को घटाएंगे, यानी कि एक्स आर में से घटाएंगे एक्स आर माइनस का वन को, ठीक है। ये स्टार बना हुआ है, कोई टर्म्स नहीं है हमारे पास, ठीक है, ऐसे ही है। उसके बाद में देखो अब हमारे पास थ्योरम की स्टेटमेंट का यूज करेंगे अपन, क्योंकि यहाँ पे देखो एम आर और कैपिटल एम आर का जो मान है यहाँ से लिख सकते हैं अपन, एक्स आर माइनस का वन एक्स आर, लेकिन अपन को लिखना नहीं है यहाँ से, क्योंकि अपन को थ्योरम का स्टेटमेंट प्रूफ करना, मतलब थ्योरम का जो स्टेटमेंट है वहाँ पे ध्यान देना है। आपको कहा गया है कि स्मॉल एम और कैपिटल एम है वो क्रम से निम्नक और उच्चक हैं, तो इसका थोड़ा सा ध्यान रखना। अब देखना ध्यान से, यहाँ पे यह कहानी जो पलटी हुई है ना, वो कहानी बदली है यहीं पे, क्योंकि जो सब पूरा काम है वो यहीं पे हुआ है, ठीक है। तो अब इसको थोड़ा समझाता हूँ मैं, बस लास्ट स्टेप अपनी, फिर उसके बाद में आज की क्लास को अपन ख़त्म कर देंगे, ठीक है। अब ध्यान से देखना, अतः उपअंतराल में निम्नक और उच्चक। अब यहाँ पे ध्यान देखना इस स्टेप को, मैंने कहा कि जो स्मॉल एम है सबसे छोटा है, सबसे छोटा है, तो मुझे बताइए कि जो स्मॉल एम आर है इससे बड़ा होगा या नहीं होगा, बिल्कुल साफ सी बात है। उसके बाद में जो कैपिटल एम आर है वो अगर देखा जाए तो वास्तव में स्मॉल एम आर से बड़ा ही होता है, तो ये बड़ा लिख दिया मैंने आराम से। और जो कैपिटल एम की बात कही गई है वो तो क्या है, उच्चक है, सबसे बड़ा है, तो वो सबसे बड़ा है दिख रहा है, तो दिख रहा है आपको सबसे छोटा स्मॉल एम, सबसे बड़ा कैपिटल एम। उसके बाद में अपन ने स्मॉल एम आर और कैपिटल एम आर को अंदर भी अरेंज कर दिया। उसके बाद में मैंने क्या करा, इसको डेल्टा आर से मल्टीप्लाई कर दिया, सबको ये कर दिया मल्टीप्लाई। उसके बाद में मैंने समेशन को अप्लाई किया, आर बराबर वन से लेकर एन। अब यहाँ पे क्या है कि जो कांस्टेंट है बाहर आ जाएगा, यानी कि देखो यहाँ पे आर का कोई फंक्शन नहीं था, ये बाहर आ गया, यहाँ पे भी आर का कोई फंक्शन नहीं था तो ये बाहर आ गया, ये रहा, ये रहा, ये रहा यहाँ पे। तो यहाँ पे भी एम, एम के पास में आर नहीं है तो इसको बाहर ले लिया अपन ने, लेकिन दोनों स्मॉल एम आर के पास में कैपिटल एम आर के पास में दोनों के पास में आर का फंक्शन मौजूद था, इसलिए समेशन दोनों के ऊपर लग गया। अब देखो आपको सबको पता है कि ये समेशन, ये वाली जो कहानी है, ये वाली जो कहानी है ये होती है एल एफ पी यानी कि निम्न डार्बेक्सम, और ये होती है हमारे पास ऊपरी डार्बेक्सम। तो क्या है, बस अब ख़त्म कहानी। अब यहाँ पे देखो थोड़ा सा कहानी में ट्विस्ट यहाँ पे आता है कि आपको जो डेल्टा आर का मान है वो निकालना पड़ेगा, क्योंकि अगर आपसे ध्यान से बात को सुनो यार, कहीं मत जाओ, मेरी बात सुनो। अगर मान लीजिए आपसे एग्जाम में सिंपली यहीं तक पूछ लिया आपसे, जैसे मान लीजिए प्रूफ में दिया हुआ है, आपको दिख रहा है यहाँ पे, चलो दोबारा दिखाता हूँ मैं प्रूफ को। प्रूफ में जैसे आपको दिखा रखा है, ये ये दिखा रखा है प्रूफ में, मैं मतलब एम बी माइनस का ए, और ये आपको दिखा रखा है। लेकिन अगर मान लीजिए आपसे प्रूफ में ये नहीं पूछा और आपसे ये पूछ लिया, जैसे ये, ये जो मैंने यहाँ पे आया ना टर्म अपने पास में, ये जो टर्म्स अपने पास में आई है कौन सी, ये वाली, मतलब समीशन डेल आर समीशन, ये वाली टर्म्स आपसे पूछ ली, तो यहाँ पे कई बच्चे कन्फ्यूज हो जाएंगे। लेकिन भैया देख लो, अपन को फिर ये स्टेप नहीं करनी, ये जो डेल्टा आर है इसका मान अपन को नहीं निकालना है, डेल्टा आर का मान इस टाइम पे नहीं निकालना, क्योंकि यहीं तक पूछा है अपन से, तो इसलिए कई बार कन्फ्यूज हो जाते हैं, क्योंकि अगर ये बी माइनस का टर्म दिखा तो वो सोच समझ जाएंगे हाँ भाई ये अपन पढ़ रखी है, लेकिन ये टर्म वो दिखा तो फिर वो फेल।
भाई वो क्या हो जाएगा, फिर उसका दिमाग काम करना बंद कर देगा। तो इसलिए आपको थोड़ा सा लॉजिकली चलना है, स्टेप बाय स्टेप चलना है, ठीक है। यहाँ तक पूछे तो यहाँ तक कर दो, उसके आगे पूछ रहा है तो भैया अपने को डेल्टा आर का मान निकालना पड़ेगा। तो कैसे करा, delta one delta two delta N. अब यहाँ पे फिर थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा कि डेल्टा वन का मान कहाँ से लेके आए, तो भैया इंटरवल से निकालेंगे। डेल्टा वन मतलब एक्स वन माइनस का X naught, delta two X two minus का एक्स वन, इस प्रकार निकालेंगे तो सारे टर्म कैंसिल हो जाएंगे, लेकिन बचेगा कौन सा, सबसे बड़ा एक्स एन और सबसे छोटा एक्स नोट। तो एक्स एन का मान कितना है, बी है, देख लो, और एक्स नोट का मान कितना है, ए है। तो यहाँ पे हमारे पास जो समेशन डेल आर का मान है वो बी माइनस का ए आ गया। तो हमने यहाँ पे पुट कर दिया एम मल्टीप्लाई बी माइनस का A, L F P, U F P और एम मल्टीप्लाई बी माइनस का ए। अब देख लो ये ये थ्योरम कंप्लीट क्लियर हो गई है मेरे हिसाब से, तो कहीं पे दिक्कत नहीं आनी चाहिए, ठीक है। तो भैया आज के लिए इतना ही। और भैया आपको एक इम्पोर्टेंट बात बताना मैं भूल गया हूँ कि आज की क्लास का टाइमिंग मैं आपको बता देता हूँ। अब कई बच्चे छोड़ के चल जाते हैं तो उनको पता नहीं चलेगा टाइमिंग, ठीक है। हालांकि मैं टेलीग्राम पे बता दूंगा आपको, लेकिन मैं आपको टाइमिंग बता देता हूँ। देखो आज से ही, आज कितनी तारीख हो गई, उनतीस, तो उनतीस तारीख से ही आपका जो टाइम टेबल है वो चेंज हो गया है। कैसे देखना, चेंज कुछ नहीं हुआ, थोड़ा सा टाइम बढ़ा दिया गया है। तो उनतीस पाँच दो हज़ार इक्कीस का जो टाइम टेबल है वो ये रहेगा कि देखो आठ बजे आपकी रियल की क्लास तो है ही, ठीक है, आठ बजे, ये तो टाइम चेंज नहीं होगा जब तक रियल ख़त्म नहीं होगी यूनिट, तो ये टाइम अपना चेंज नहीं होगा। उसके बाद में अपन बात करते हैं कि आपको नौ बजे, आठ से नौ बजे तक तो ये रहेगी अपनी। उसके बाद में नौ बजे से लेकर दस बजे तक केमिस्ट्री के चांस बन रहे हैं, अभी अभी फिक्स नहीं है लेकिन चांस बन रहे हैं, जहाँ तक एट्टी परसेंट है वो केमिस्ट्री स्टार्ट करने वाले हैं एक ही दो दिन में, ठीक है। ये अपना टाइम टेबल रहेगा। उसके बाद में दस से ग्यारह आपका फिजिक्स रहता ही है इलेक्ट्रॉनिक्स में, ठीक है। अब क्या है कि बदलाव क्या हुआ है कि मतलब दस से ग्यारह तो आपको डी एस सर पढ़ाएंगे फिजिक्स, लेकिन उसके बाद में देखो आ, मैं मतलब पाँच से छः आपको क्या करूँगा, एन ए की क्लास दे दूंगा, पाँच से छः एन न्यूमेरिकल एनालिसिस की। लेकिन फिर क्या होगा कि डी एस सर बोल रहे हैं कि छः से सात बजे तक मैं आपको वापस इलेक्ट्रॉनिक्स पढ़ाऊँगा, और इलेक्ट्रॉनिक्स दो या तीन दिन पढ़ाएंगे। उसके बाद में वो एक जून से, एक जून से वो क्या कर देंगे भैया, वो यहाँ पे मैथमेटिकल फिजिक्स भी चालू कर देंगे शाम के टाइम पे, मतलब सुबह इलेक्ट्रॉनिक्स और शाम को फिर वो यहाँ पे मैथमेटिकल फिजिक्स चालू कर देंगे छः से सात में, ठीक है, छः सात में मैथमेटिकल फिजिक्स चालू कर देंगे, ठीक है। तो ये टाइम टेबल रहेगा आज का। आज का टाइम टेबल है उनतीस तारीख का कि आपको शाम को इलेक्ट्रॉनिक्स की क्लास मिलेगी डी एस सर के द्वारा, ठीक है। ये मुझे बताना था, तो आप तैयार हो जाइए, क्योंकि यार पूरा रंगमंच आपके लिए तैयार कर रखा है, बिल्कुल पढ़ने लायक। बिल्कुल आपको देखो रिवीजन तो करना पड़ेगा, लेकिन साथ साथ में आपको क्लासें मिल रही हैं तो आपको देखो ज़्यादा मेहनत करने की आवश्यकता नहीं है। रियल की मिल रही है, केमिस्ट्री की आप स्टार्ट करने वाले हैं, फिजिक्स की मिल रही है, एन ए की मिल रही है, क्या चाहिए और।
बहुत है इतना तो, ठीक है। और नोट्स आपको टेलीग्राम पर मिल ही रहे हैं पूरे कंप्लीट, तो जो कंप्लीट पढ़ना चाहता है वो कंप्लीट पढ़ लो, और जो उसको पास होना है तो भैया इंतज़ार मत करना, दोबारा पढ़ना स्टार्ट कर दो जिनको पास भी होना है। तो एक एक यूनिट तो सब में पढ़ लो कम से कम, एक एक यूनिट तो, ठीक है। बाद में जो इम्पोर्ट, अब कई कमेंट आते रहते हैं कि सर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बता दो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दो। अब मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दूंगा चलो, लेकिन उसमें से एक में नहीं आया तो फिर भी, फिर भी तो आप फेल होगे ना। तो इसलिए इससे बढ़िया है कि एक एक यूनिट तो तैयार कर ही लो, जो बच्चा पास होना चाहता है, एक एक यूनिट तो सभी सब्जेक्ट में, रियल में एक और एन ए में, इलेक्ट्रॉनिक्स में, मैथमेटिक्स फिजिक्स में, ठीक है, डिफरेंशियल में, सब में, ठीक है। और मैंने सब में एक एक यूनिट तो करवा रखी है कंपलसरी, सभी में, सभी में करवा रखी है, सभी में, ठीक है। तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर चेक कर सकते हो कि मैंने कौन कौन सी किस प्रकार करवा रखी है, बिल्कुल सीक्वेंस से आपको लेक्चर मिल जाएंगे वहाँ पे, ठीक है। तो आज की क्लास में बस इतना ही, अब मिलते हैं अगली क्लास में और भी एक नए जोश के साथ में।